हरियाणा और जम्मू कश्मीर के चुनाव नतीजों के बाद महाराष्ट्र भारतीय जनता पार्टी का मनोबल बढ़ा हुआ है और उत्साह के साथ चुनाव में जाने की तैयारी है। हमारे साथ भाजपा के वरिष्ठ नेता प्रसाद लाड जी हैं। प्रसाद जी, हरियाणा के चुनाव बड़े सरप्राइजिंग थे क्योंकि लोगों ने जिस प्रकार का अनुमान लगाया था उसके विपरीत और भाजपा की अच्छी जीत नजर आई। महाराष्ट्र में तो निश्चित तौर पर कार्यकर्ता उत्साहित हैं।
ये विपरीत नहीं थे या अपेक्षित थे। जिस तरीके से इस देश की राजनीति में विकास की राजनीति करने का काम हो, देश को बलशाली बनाने का काम हो, देश को पूरे दुनिया में सबसे शक्तिशाली, फिर वो आर्थिक महासत्ता में हो, संरक्षण महासत्ता में हो, बनाने का काम अगर किसी ने किया होगा तो माननीय प्रदेश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। और उसी के कारण जिस तरीके से कांग्रेस महाविकास आघाड़ी हो या इंडिया आघाड़ी हो, जिस तरीके से नेरेटिव सेट कर कर लोगों के बीच में भ्रम पसारने का काम कर रही है, वो लोगों के बीच में आ चुका है, सच मालूम पड़ चुका है। जनता ने हरियाणा में बता दिया कि सारे समाज के सारे घटक के लोग ये विकास की राजनीति के साथ है और माननीय मोदी जी के पीछे है।
महायुति के आप समन्वयक समिति के सदस्य हैं, कब तक सीट शेयरिंग का फॉर्मूला जाहिर हो जाएगा और किस चेहरे को लेकर उतरेंगे मैदान में?
मैं महायुति के समन्वयक का प्रमुख होने के बावजूद भी मैं ये बात आपको कहना चाहता हूँ कि जल्द से जल्द इस बारे में निर्णय होगा, लेकिन ये जो निर्णय होगा वो हमारे तीन सर्वोच्च नेता एकनाथ राव जी शिंदे, देवेंद्र फडणवीस, अजीत दादा मिलकर करेंगे। केंद्रीय नेतृत्व के पास वो विषय लेकर जाएंगे और मुझे लगता है जल्द ही इस बारे में खुश खबर के लिए आपके साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे।
हरियाणा के जो नतीजे आए हैं, क्या उसके बाद शिवसेना उबाठा ग्रुप का म-, का एक बार्गेन पावर बढ़ गया है कि कांग्रेस से मुकाबला जहां होता है भाजपा के आमने सामने, वहां कांग्रेस हारती है, तो क्या उनको एक मौका मिल गया है?
उबाठा को ब्लैकमेल करने का काम आज नहीं, पिछले कई सालों से उद्धव ठाकरे जब से उबाठा के नेता बने हैं या पहले शिवसेना के नेता बने थे, तभी से उन्होंने ये सिस्टम शुरू की है। खुद की ताकत ज़्यादा बताकर ब्लैकमेलिंग करना, जो उन्होंने 14 से 19 तक करने की कोशिश की। हमारे जेब में रेजिग्नेशन है, जेब में रेजिग्नेशन है, बारिश में रेजिग्नेशन भीग गए। उसके बाद में देवेंद्र जी के पीठ में खंजीर खुपस कर मुख्यमंत्री पद की लालसा के लिए गद्दारी कर कर महाविकास आघाड़ी में चले गए। जिस हिंदुत्व के लिए बाला साहब ठाकरे ने अपनी पूरी जीवन बिता दी, उन बाला साहब का भी अपमान करने का काम उद्धव ठाकरे ने किया। और जब उसमें उठा हुआ, उसके बावजूद अब आकर वो कह रहे हैं कि महाविकास आघाड़ी में उनकी ताकत ज्यादा है। अगर ऐसी ताकत है तो उद्धव ठाकरे स्वयं अकेले चुनाव लड़े और उनकी कितनी ताकत और उनकी कितनी औकात है वो देख ले।
हरियाणा में BJP ने एक तरह से सोशल इंजीनियरिंग किया और सभी समाज का वोट मिला। महाराष्ट्र में भी क्या आप वही कर रहे हैं? क्योंकि देखने को मिल रहा है भूपेंद्र यादव एक छोटी छोटी समिति की बैठक बुला रहे हैं छोटी छोटी जातियों तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं।
भूपेंद्र यादव जी ये राष्ट्रीय नेता है, अनेक चुनावों का उन्हें अनुभव है और जहां जहां भूपेंद्र यादव जी चुनाव में गए वहां वहां भारतीय जनता पार्टी या NDA का विजय निश्चित हुआ है। और भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा कोई तुष्टिकरण की राजनीति कभी की नहीं है। जो राजनीति की है वो एकीकरण की राजनीति की है। छोटे से छोटे घटक को भी लेकर विकास के कामों में विकास के साथ उनको लेके जाने का काम हमेशा महायुति ने और भारतीय जनता पार्टी ने किया है। मुझे लगता है कि इस राज्य का हर एक छोटा घटक हो या छोटा पक्ष हो, ये भारतीय जनता पार्टी महायुति के साथ रहेगा।
एक समन्वय समिति में एक इतना आसान नहीं है क्योंकि छोटे छोटे आपके दल हैं जो कहीं ना कहीं क्षेत्रीय राजनीति के चलते उन पर नाराजगी है, प्रहार पार्टी हो, अरसुल जी हो, तमाम विषय हैं ऐसे, कैसे हैंडल करेंगे आप?
इसके लिए तो मैं हूं, इसी के लिए मैं हूं।
सोशल इंजीनियरिंग की बात मैं कर रहा था, क्या देवेंद्र जी को ओबीसी समाज, ब्राह्मण समाज, शिंदे जी को मराठा समाज और अजीत दादा को माइनॉरिटी को साथ लेने के लिए एक पैटर्न अपनाया जा रहा है महाराष्ट्र में?
नहीं, ऐसे कुछ नहीं है। देवेंद्र जी के पीछे मराठा समाज भी बड़ी ताकत से है। ये आरक्षण की अगर आप बात करेंगे तो पिछले 60 सालों में जो आरक्षण कोई दे नहीं पाया, वो माननीय मुख्यमंत्री जब तत्कालीन मुख्यमंत्री देवेंद्र जी थे तो 2018 में मराठा आरक्षण देने का काम किया। उबाठा की सरकार आने के बाद, महाविकास आघाड़ी की सरकार आने के बाद वो आरक्षण टूट गया। उसके बाद फिर से सरकार आने के बाद तत्काल वो आरक्षण देने का काम अगर किसी ने किया होगा तो वो देवेंद्र जी और एकनाथ राव जी ने किया। तो मुझे लगता है सभी समाज के घटक देवेंद्र जी के साथ है। धन्यवाद।
बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए भाजपा नेता प्रसाद लाड, जिनका कहना है कि शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे गुट पहले से ही दबाव की राजनीति करती है, ब्लैकमेल करने की राजनीति करती है और एक बार फिर जब हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजे आए हैं तो वो MVA में दबाव की राजनीति या फिर ब्लैकमेल करने की राजनीति कर रही है। कैमरामैन गजानन बालापुरकर के साथ Mrityunjay Singh, ABP news, Mumbai.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.